श्री कुंज बिहारी श्री हरिदास। राधे राधे सभी भक्तों भक्तों तो आज की वीडियो का टॉपिक है कि हम bachchon mein ache sanskar, भक्ति के संस्कार कैसे डालें, हम बच्चों को कैसी शिक्षा दें, हम बच्चों को कैसे सिखाएं, भक्ति करना कैसे सिखाएं, उन्हें भक्ति के मार्ग पर कैसे ले जाएं। जैसा कि सभी को पता है कि आजकल जो है कोरोना की वजह से सभी स्कूल और कॉलेजेस बच्चों के बंद हैं और बच्चे घर में रह रहकर सिर्फ सारे दिन ऑनलाइन ही लगे रहते हैं, क्योंकि उनकी क्लासेस भी ऑनलाइन रहती हैं। और उसके बाद जो बच्चों का जो पहले बाहर खेलने जाते थे वो सब कुछ बंद हो गया है, तो बच्चे सारे दिन टीवी, कंप्यूटर, मोबाइल और लैपटॉप पर ही लगे रहते हैं। तो ऐसे में बच्चों के अंदर संस्कार डालना माँ-बाप के लिए बहुत ही मुश्किल कार्य हो गया है। और हम बहुत से माँ-बाप चाहते हैं, और जहाँ तक मेरा विचार है सभी माँ-बाप की ये इच्छा होती है कि उनके बच्चे जो हैं वो अच्छे संस्कार सीखें, अच्छे भक्ति के मार्ग पर चलें। तो ये सब हम कैसे सिखाएँ बच्चों को? तो सर्वप्रथम तो सभी को पता है कि जो बच्चा सीखता है वो अपने जो है पेरेंट्स से, बड़ों से ही देखकर, जैसे जो व्यवहार हमारे बड़े करते हैं, जैसे व्यवहार हमारे माँ-बाप करते हैं, उन्हें ही देखकर जो है बच्चा आगे सीखता है। मैं आपको अपने ही बारे में बताती हूँ कि जब मैंने जो है लड्डू गोपाल की सेवा से पहले, तो जब मैंने जब शुरू की, की थी सेवा लड्डू गोपाल की, तो जो मेरे बच्चे हैं उन्हें जो है ये सब करना बहुत ज्यादा लग, अजीब सा लगता था। उन्हें लगता था कि नहीं सारे दिन क्या मम्मी सेवा करती रहती है। किंतु धीरे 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 आ, मैं जैसे कि सेवा करती रही, तो अब देखिए मेरे बच्चे भी, मैंने देखा कल परसों मुझे इतनी प्रसन्नता हुई देखकर कि जब मेरा बेटा लैपटॉप पर कुछ कर रहा था, तो पहले जब वो जो गाने सुनता था तो वो क्या कहते हैं बॉलीवुड सॉन्ग सुनता था गानों में, और जब मैंने उसे परसों देखा तो वो लैपटॉप पर जो है वो कृष्णा जी के भजन, जो कि अक्सर मैं सुनती रहती हूँ, वो भजन सुन रहा था। तो मुझे ये देखकर और सुनकर बहुत ज्यादा प्रसन्नता हुई। क्यों हुई प्रसन्नता? इसलिए प्रसन्नता नहीं हुई कि वो भजन सुन रहा था, बल्कि इसलिए प्रसन्नता हुई क्योंकि मैं भक्ति के मार्ग पर हूँ और मैं वो भजन सारे दिन सुनती हूँ, तो मुझे देखकर ही मेरे बच्चे ने वो भजन सुना। तो इससे मुझे ये पता चला कि जैसे जो, जो हम व्यवहार करते हैं, जैसे हम संस्कार देते हैं, बच्चे भी हमारे उसी तरह से ही नकल करते हैं। अभी देखिए कि पहले जब हम हमारे बच्चे जब शॉप से कुछ अपने खाने की चीजें लाते हैं, चिप्स का पैकेट लाते हैं, चॉकलेट लाते हैं, या जो भी वो अपने लिए लाते हैं, तो वो मेरे लड्डू, हालाँकि वो सेवा करने में इतने इंटरेस्टेड नहीं रहते और मेरी सेवा करना भी उन्हें बहुत ज्यादा कुछ ऐसा नहीं लगता, उन्हें लगता है कि शायद वो कहीं इग्नोर ना हो जाएँ, तो इनसिक्योरिटी की फीलिंग रहती है। किंतु फिर भी जब उन्हें लगता है कि उनकी मदर को अच्छा लग रहा है तो वो जब भी मार्केट जाएँगे, अगर वो अपने खाने के लिए कुछ लाएँगे तो लड्डू गोपाल के लिए भी वो टॉफी, चॉकलेट या चिप्स जो है वो लेके आते हैं। तो धीरे धीरे जो है उनके अंदर ये संस्कार डेवलप, भक्ति मार्ग के जो हैं संस्कार उनके डेवलप हो रहे हैं। जब वो घर से बाहर जाते हैं तो वो मेरे लड्डू गोपाल से जो है मिल के जरूर जाते हैं या आते हैं, तो उन्हें जो है उन्हें अब धीरे धीरे ये लगने लगा है कि लड्डू गोपाल भी जो हैं हमारे ही परिवार के एक सदस्य हैं। हालाँकि ऐसा नहीं है, सदस्य तो हम लड्डू गोपाल के परिवार के हैं, क्योंकि ये सारा संसार मैं बार बार बोलती हूँ हमारे जो है प्रभु का, हमारे कान्हा जी का ही बनाया हुआ है, हम उनके परिवार के सदस्य हैं। किंतु बच्चों को अभी ये बातें इतनी समझ नहीं आती हैं। तो अब वो धीरे धीरे जो है मैं देख रही हूँ धीरे धीरे वो जो है भक्ति के मार्ग पर थोड़ा थोड़ा जो है वो चलने लगे हैं। तो ये देखकर मुझे प्रसन्नता होती है। और भक्ति पे मार्ग पर चलने का ये अर्थ कतई नहीं है कि जो है बच्चे हम चाहें कि सारे दिन वो मंदिर में ही बैठे रहे या सारे दिन वो पूजा पाठ में लगे रहे, किंतु अगर उनके भाव जो हैं प्रभु के प्रति समर्पित हैं तो वो भी एक पूजा पाठ के समान ही है। अगर वो कुछ खाते हैं और खाने से पहले वो प्रभु को याद कर रहे हैं, वो प्रभु के लिए भोग लगा रहे हैं, तो मेरे लिए तो कम से कम इससे ज्यादा खुशी की बात नहीं है। अगर आप भी मेरे इस बात से सहमत हों तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। और जब भी हम कुछ खाएँ तो अपने प्रभु को अवश्य याद रखें और ये ध्यान रखें कि हम अपने बच्चों में कैसे अच्छे संस्कार डालें, बच्चे हमसे ही देख के सीखेंगे। अगर हम अपने माँ बाप की, अपने सास ससुर की सेवा करते हैं तो अवश्य ही हमारे बच्चे भी बड़े होकर हमारी सेवा जरूर करेंगे। वो बच्चे जो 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 हम करते हैं वो बच्चे हमारे जरूर उन्हें नोटिस करते हैं, देखते हैं और वैसे ही संस्कार उनके अंदर आते हैं। अगर हम अपनी बड़ों की सेवा करेंगे तो एक दिन बड़े बच, हमारे बच्चे भी बड़े होकर हमारी सेवा जरूर करेंगे। इसलिए जैसा आप बच्चों को बनाना चाहते हैं पहले स्वयं बदलिए, पहले स्वयं में वो संस्कार डालिए, तो देखेंगे कि एक दिन आपके बच्चे जैसा आप चाहते थे प्रभु की इच्छा से वैसे ही आपके बच्चे संस्कारी बन जाएँगे। अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। श्री कुंज बिहारी श्री हरिदास, राधे राधे, हरि बोल।